हेग गाईज मैं हूँ प्रतीक और आप देख रहे हैं टैक प्रतीक यूट्यूब चैनल आज हम करने वाले अन्बॉक्सिंग पोको एफटू प्रो की और आपको बताएंगे क्या प्राइज रहने वाला है इंडिया में पोको एफटू प्रो का साथ ही बात करेंगे इसके कैम डिस्प्ले और स्पैसिफिकेशन के बारे में उससे पहले अगर आप नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन को दबाना बिलकुल भी ना भूले ताकि आगयाने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलें मतादू हमने बहुत से अपकमिंग स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग की हुई है अगर आप ने वह वीडियो अभी तक नहीं देखिए तो पर आई बटन में लिंक है आप आई बटन पर क्लिक करके उन वीडियो को जरूर देखिएगा चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Poco F2 Pro की अन्बॉक्सिंग दोस्तों यह है Poco F2 Pro का बॉक्स इसमें नीचे देया हुआ है इसके कलर और बेरियेंट के बारे में Poco F2 Pro का साइबर ग्रे कलर में है यह स्मार्टफॉन और वेरियेंट है 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ में यहां लिखा हुआ है Poco F2 Pro with easy access to the Google Apps you use most चलिए दोस्तों कर लेते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं Poco F2 Pro का फस्ट लुक और दोस्तों बॉक्स कर लिया है ओपन और सबसे पहले इस सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा एक सेमेजक्टर टूल विद यूजर मैनॉल्स एंड अबैक केस यह ह कैमरा कट आउट्स चलिए फॉन को रख देते हैं साइड में और बॉक्स में आपको मिलेगा टाइप A to type C केबल साथ ही इसमें है एक 30 वाट का फास्ट चार्जर जो सपोर्ट करता है 30 वाट फास्ट चार्जिंग को दोस्तों बॉक्स को रख देते हैं साइड में और बात क करते हैं इसकी main features के बारे में और सबसे पहले आपको दिखाते हैं इसका फास्ट लोग दोस्तों फटु ब्रो चार कलरौ है और जो हमारे पास है वह साइबर गरे इस दुस्त है सब्किल है और यह है दोस्तों फौक्टाइब का फश्ट लोग इसमें glassback भी है Gorilla Glass 5 की protection के साथ में और नीचे दे रखा है Poco F2 Pro की branding चलिए बात कर लेते हैं इसके quad camera setup के बारे में 64 Megapixel का high resolution main camera है इसमें with Sony IMX686 1 by 1.7 sensor size है with f1.89 aperture और इसमें आपको मिलेगा 6P lens बात करें इसके second camera की तो यह 13 Megapixel का with 123 degree ultra wide angle camera 3rd camera है दोस्तों 5 Megapixel का telemacro camera with f2.2 aperture बात करें इसके 4th camera की तो यह है 2 Megapixel का depth sensor और यह camera support करता है 8K video recording को at the rate 24F per second right side में है power button और उसके just उपर दे रखा है volume rocker की दोस्तों बात करते हैं phone के उपर की side की तो यहां आपको देखने को मिलेगा pop-up selfie camera 20 Megapixel का और यह है 3.5 mm का headphone jack बात कर लेते हैं phone की other side की left hand side में आपको कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा यह दम plane है phone के back side में है dedicated sim tray साथ है type c port और यहां दे रखा है microphone और उसके साथ ही है speaker grill चलिए दोस्तों लगाते हैं इस पर back case और आपको दिखाते हैं इसका stunning design और कैसे आपका back case protect करेगा आपके camera को ही नहीं आपके screen को भी दोस्तों back case में है camera cut out जो protect करेगा 64 megapixel quad camera setup को चलिए दोस्तों phone को कर लेते हैं boot और मैं आपको बता दूँ इसमें Android 10 और यह based है MIUI 11 पर बहुत ही जल्द इसमें MIUI 12 का update देखने को मिलेगा इसमें है 6.67 inches की full HD plus a mold display with HDR 10 plus POCO F2 Pro में आपको मिलेगा under display fingerprint sensor जो बहुत ही कमाल work करता है साथ ही दोस्तों इसमें है full screen display ना कोई top notch है ना ही कोई punch hole है क्योंकि दोस्तों POCO F2 Pro में आपको मिलता है pop-up selfie camera पूरे 20 megapixel का selfie camera में ही है notifications light दोस्तों यह है multiple notification lights और 20 megapixel के इस pop-up selfie camera में आपको मिलेगा 120F per second का front slow motion है ना दोस्तों कमाल की बात चलिए दोस्तों बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में तो इसमें आपको मिलेगी चारजर 700 mAh की बैटरी विद 30 वास फास चारजर 63 मिनिट्स में फॉन हो जाएगा 0-100% चार्जड चलिए अब देख लेते हैं POCO F2 Pro का N22 score क्या निकल कर आता है इसका N22 score है 56,7038 N22 score phone की overall performance को दिखाता है और इसकी performance वाकई में लाजवाब रहने वाली है अब लगाते हैं PUBG को highest setting पर और आपको दिखाते हैं इसकी performance दोस्तों मेरी guarantee है इस phone में आपको कोई भी lagging देखने को बिलकुल भी नहीं मिलेगी क्योंकि Poco F2 Pro में है Qualcam Snapdragon 865 processor 7NM process technology दोस्तों CPU की बात करें तो इसमें है Kirio 585 octa core और दोस्तों बात करें GPU की तो इसमें आपको मिलेगा Andreno 650 with 5G support चलिए दोस्तों ये तो ही Poco F2 Pro के processor की बात अब बात करते हैं इसकी video quality के बारे में और इसकी color brightness के बारे में और हम आपको दिखाने जा रहे हैं इसकी video quality और आप जैसा कि अब देख सकते हैं इसकी video quality कैसी है और मैं आपको बता दूँ कि इसमें है contrast ratio 50,000 to 1 का brightness की बात करें तो इसमें है 500 nits by 800 nits HBM 360 triple ambient light sensor TUV Rindland full care display certification HDR10 plus advanced color scheme settings दोस्तो अब बात कर लेते हैं POCO F2 Pro के camera settings के बारे में और आपको बताते हैं कि इसमें आपको कौन कौन सी camera settings देखने को मिलेंगी तो सबसे पहले इसमें आपको मिल जाता है up to 10x optical zoom और भी बहुत सारे options आपको POCO F2 Pro के camera settings में देखने को मिलेंगे चलिए बात कर लेते हैं उनमें से कुछ camera settings के बारे में और आपको बताते हैं इसकी कुछ specifications के बारे में भी दोस्तो सबसे पहले दिया हुआ है याँ पर वीडियो stabilization का option जब आप वीडियो शूट करते हैं उसके लिए उसके बाद में है इसमें वीडियो 4K में शूट करनी है 8K में शूट करनी है या आपको Full HD में शूट करनी है उसका option फिर Macro Lens का options है और भी बहुत सारे options मिल जाते हैं आपको Poco F2 Pro के camera settings में इसका camera वाकई में बहुत ही लाजवाब है चलिए दोस्तो अब हम आपको दिखाते हैं कुछ camera samples जो लिए गए है Poco F2 Pro के इसी mobile phone से यह है दोस्तो 10x zoom Poco F2 Pro का आप quality देख सकते हैं इसके zoom की और यह है 64 megapixel का rare camera का photo sample तो अब बात कर लेते हैं Poco F2 Pro के price और इसके variant के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको बता दू इसका base variant है 6GB RAM 128GB storage के साथ में जिसमें RAM टाइप आपको मिलेगी LPDDR4X और storage टाइप है UFS 3.1 इसका इंडिया में price रहने वाला है approximately 40,000 रूपीज और अब बात करते हैं इसके higher variant के बारे में तो यह है 8GB RAM 256GB storage के साथ में जिसमें आपको RAM टाइप देखने को मिलेगी LPDDR5 और इसमें आपको storage टाइप जो देखने को मिलेगी वो है UFS 3.1 और Poco F2 Pro के higher variant का इंडिया में expected price रहने वाला है 49,000 के around दोस्तों अगर Poco F2 Pro इंडिया में इस price पर launch होता है तो क्या आप इसे खरीदना पसंद करेंगे आप हमें comments करके ज़रूर बताना दोस्तों thank you तो दोस्तों कैसी लगी आपको Poco F2 Pro की unboxing वीडियो आप हमें नीचे comment करके ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल को subscribe कर दे subscribe करना बिल्कुल free है साथ ही bell icon को दबाए और notification को all पे select कर दे ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो की notifications आपको मिले सबसे पहले फिर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए टाटा बाई बाई